What's happening guys, मेरा नाम है ओजस और आज के लेक्चर में हम आगे बढ़ने वाले हैं। ओके, तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये हमारा लाइक सेकंड लेक्चर है। ओके, तो लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर ये सेकंड लेक्चर है तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने फर्स्ट लेक्चर देखा होगा। अगर सपोज ये नाइन्थ लेक्चर होता था, अगर आप नाइन्थ लेक्चर देख रहे होते तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने पिछले 8 लेक्चर्स देख चुके हो आप, ठीक है। तो ऐसे ही अगर आपने बीच में कोई भी लेक्चर मिस किया तो लाइक ऐसा हो सकता है कि आपके लिंक टूट जाए, ठीक है। ऐसा हो सकता है आपको आगे की चीजें समझ में ना आए, ठीक है। तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप लाइक हर एक लेक्चर देखिए, एक लिंक बनेगी ताकि आपकी और आपको चीजें मे भी अच्छे से समझ में आ जाएगी उससे, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब अगला टॉपिक हमारा है scan conversion. तो अब ये scan conversion बेसिकली होता क्या है? ओके, तो सपोज अगर आपको कोई लाइन ड्रॉ करनी है तो वो लाइन सिर्फ लाइन नहीं, लाइन, स्क्वायर, सर्कल है, पॉलीगॉन है, तो ऐसे सब चीजें अगर आपको ड्रॉ करना है तो ऐसे सब चीजें आप scan conversion से के थ्रू आप ड्रॉ कर सकते हो। ओके, तो I mean scan conversion अब होता क्या है? अब scan conversion आपके जो ऑब्जेक्ट को डिफरेंट पिक्सल्स में कन्वर्ट करता है और उन पिक्सल्स को ज्वाइन करके आप आपका ऑब्जेक्ट बना सकते हो। अब वो ऑब्जेक्ट कोई भी ऐसा हो सकता है, लाइन है, स्क्वायर, रेक्टेंगल, अभी मैंने आपको बोला, ठीक है। लाइक अब लाइन ड्रॉ करने के लिए आपको हर एक पिक्सल पहले प्लॉट करना है और उसको लाइक ज्वाइन करके आपको एक लाइन मिलेगी। बट या हाँ, line, square, rectangle, okay. But ऐसा नहीं है कि अगर सपोज आपको लाइन ड्रॉ करनी है तो आपको बस आपने बस स्टार्ट और एंड पॉइंट दे दिया और लाइक लाइन अचानक से बन गई, ओके, ऐसा नहीं होता। आपको of course start and end point देना पड़ता ही है, उसके साथ आपको एक लाइक इक्वेशन देना पड़ता है लाइन का, ओके। लाइक जो भी आप ड्रॉ कर रहे हो, सपोज आप लाइन ड्रॉ कर रहे हो तो आपने बचपन में पढ़ा होगा लाइन का इक्वेशन। अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो मैं बता दूं, लाइन का इक्वेशन में भी y equals to mx plus c, okay, line का इक्वेशन होता है, ओके। तो जब आप ये तीनों चीजें दे दोगे तब लाइन बनेगा, ओके। ऐसे ही बाकी की चीजों के साथ आपको करना पड़ता है। अब हम आ जाते हैं rendering के ऊपर। अब ये rendering क्या होता है? ओके, तो rendering मतलब आपको ऑब्जेक्ट मिलता है इन फोटो रियलिस्टिक और नॉन फोटो रियलिस्टिक मैनर। अब ये फोटो रियलिस्टिक और नॉन फोटो रियलिस्टिक इमेज क्या होता है, सॉरी इमेज और फोटो रियलिस्टिक और नॉन रियलिस्टिक इमेज, ठीक है। अब ये फोटो रियलिस्टिक और फोटो नॉन रियलिस्टिक इमेज क्या होता है? ओके, तो अब अगर सपोज आपके घर में कोई फैन है, ओके, तो फैन अगर घूम रहा है तो वो photo non photo realistic होगा, ठीक है। बट अगर फैन स्टॉप है, लाइक रुका है, तो वो फोटो रियलिस्टिक इमेज होगा, ठीक है।
तो I hope आपको फोटो रियलिस्टिक और फोटो नॉन रियलिस्टिक इमेज क्या होता है समझ गया होगा। लाइक अगर आप अगर कैमरा लेके जाते हो, आप अगर वो घूमते हुए फैन का इमेज अगर खींचते हो तो आपको वो फैन पूरा नहीं दिखेगा, ठीक है, आपको घूमता हुआ नजर आएगा वो फोटो के अंदर, ठीक है, वो उसे नॉन फोटो रियलिस्टिक इमेज कहते हैं। और फोटो रियलिस्टिक इमेज मतलब वो अगर रुका हुआ फैन, अगर आपका लाइक रुके हुए फैन का फोटो अगर आप खींचोगे तो आपको अच्छा से एक फैन दिखाई देगा, ठीक है, तो उसे फोटो रियलिस्टिक इमेज कहते हैं। तो आप rendering से उस फोटो रियलिस्टिक इमेज को 2D या 3D object like image में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। अभी 2D और 3D I hope आपको पता ही होगा। 2D मतलब जिसमें X और Y axis होता है, और 3D मतलब जिसमें X, Y और Z axis होते हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं रास्टर स्कैन और random scan, sorry raster scan and random scan के ऊपर। ये सब जो मैं छोटे छोटे टॉपिक्स बता रहा हूँ ये आगे चल के लाइक एक बड़े टॉपिक में कन्वर्ट होने वाले हैं, ओके। अभी मैं बस एक like short and sweet definition दे रहा हूँ, बट ये डेफिनेशन भी आगे काम आएगी, ओके। तो जब आप आगे पढ़ोगे इन टॉपिक्स को आपको समझ में आ जाएगा कि लाइक ये कैसे काम कर रहा है, ओके। ऑब्वियसली अभी रास्टर स्कैन और रैंडम स्कैन जो हम पढ़ने वाले हैं इसका लाइक थर्ड या फोर्थ वीडियो ट्यूटोरियल में मैं इसके ऊपर लाइक रास्टर और रैंडम स्कैन के ऊपर एक आंसर आता है एग्जाम में, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। एक्सप्लेन रास्टर स्कैन डिस्प्ले और एक्सप्लेन रैंडम स्कैन डिस्प्ले और what is the working of raster and random scan display या what is the difference between raster scan and random scan, okay, ये सब आ चुका है। तो इसके बारे में मैं आपको थर्ड या फोर्थ मेरे लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है। तो अभी बस एक मैं शॉर्ट एंड स्वीट डेफिनेशन दे रहा हूँ, ठीक है। अभी सबसे पहले अब हम पढ़ते हैं कि रास्टर स्कैन क्या होता है, ओके। तो अब अगर सपोज आपको एक इमेज देखनी है, ठीक है, स्क्रीन के ऊपर ऑब्वियसली, तो वो ऐसा जरूरी नहीं है कि जो इमेज आप देखना चाहते हो वो पूरे स्क्रीन के ऊपर होगी। वो इमेज लाइक एक, अगर सपोज ये स्क्रीन है, ओके, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि ये जो आप इमेज देखना चाहते हो वो पूरे स्क्रीन के ऊपर है, ठीक है। ये इमेज कहीं इधर भी हो सकती है, यहाँ भी हो सकती है, यहाँ भी हो सकती है, और मे बी यहाँ भी हो सकती है, और लाइक यहाँ भी हो सकती है, कहीं भी हो सकती है, कितनी भी छोटी हो सकती है या कितनी भी बड़ी हो सकती है, टू the like वो ऑब्वियसली उसका लिमिट वो स्क्रीन होगा, बट वो बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, या किसी कोने में भी हो सकती है। तो रास्टर स्कैन क्या करता है, raster scan scans from Raster scan scans each and every row from top to bottom and from left to right. Okay, like top to bottom और left to right. Okay, अब I hope आपको raster scan क्या होता है समझ में आ गया। और जब वो टॉप टू बॉटम और लेफ्ट टू राइट उसका स्कैन करना हो जाता है, तब जो इमेज उसको मिलता है वो डिस्प्ले कर देता है ऑफ कोर्स, ठीक है। तो इसे हम raster scanning बोलते हैं, ठीक है। अब अगर raster स्कैन का अगर आपको एग्जांपल देना हो तो आप लिख सकते हो कि टीवी में यूज होता है। सपोज आप बचपन में आप अगर टीवी देखते हो तो I mean TV देखते थे तो आपने देखा होगा कभी कि अगर केबल अगर जाता था आपका, तो आप टीवी में आपको like black and white like sort of चीटिया आपको नजर आती थी मूविंग, ओके। तो वो raster स्कैन था, ठीक है। अब वो raster स्कैन कब क्या करता था, वो स्कैन करता था from top to bottom left to right and उसको कुछ इमेज मिलता ही नहीं था, इसीलिए वो वैसा लाइक सॉर्ट ऑफ चीटिया वो नजर आता था, ठीक है। तो उसको इसे हम raster स्कैन बोलते हैं। अब इसका वर्किंग और उसका एक डायग्राम भी आता है, वो मैं थर्ड या फोर्थ लेक्चर में बताऊंगा, जिसके मैंने अभी अभी आपको बताया था, ठीक है। अब हम आ जाते हैं रैंडम स्कैन के ऊपर, ठीक है। तो रैंडम स्कैन में क्या होता है, अगर आपको सपोज कोई इमेज देखना है, ठीक है। अब अगर सपोज ये आपका स्क्रीन है और स्क्रीन के ऊपर ये इमेज है, तो रैंडम स्कैन क्या करता है, वो डायरेक्टली ये इमेज के ऊपर जाता है डायरेक्टली, ओके, और ये इमेज स्कैन करता है और आपको आउटपुट दे देता है, ठीक है। ये रैंडम स्कैन करता है, वो डायरेक्टली उस इमेज पे जाता है, उसको स्कैन करता है और आपको आउटपुट दिखा देता है, यानी कि वो, तो यही रैंडम स्कैन का काम होता है। अब अगर रैंडम स्कैन का अगर आपको एग्जांपल देने जाओ तो पेन प्लॉटर आप लिख सकते हो। अब पेन प्लॉटर क्या होता है, अगर आपके क्लास में लाइक टीचर डिजिटल सिखाते होगी तो आपने देखा होगा कि वो प्रोजेक्टर जब ऑन होता है तब आपको अगर सपोज टीचर को कुछ एक्सप्लेन करना होता है तो आप एक पेन होता है स्पेशल पेन, उस लाइक जो भी डिजिटल इक्विपमेंट्स वो यूज कर रही होगी उसका, और जब वो उस पेन को निब नहीं होती, लाइक अब इस पेन को निब है तभी मैं लिख पा रहा हूँ, बट उस पेन को निब नहीं होती, तो विदाउट निब अगर मैम लिखती है तो तभी भी वो प्रिंट होता है, ठीक है। तो उसको हम रैंडम स्कैन कह सकते हैं, ठीक है। ओके, तो I hope आपको पता चल गया होगा कि रास्टर, लाइक शॉर्ट में पता चल गया होगा कि रास्टर रैंडम स्कैन क्या होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि फ्लैट पैनल डिस्प्ले क्या होता है।
ऑब्वियसली ये रास्टर रैंडम स्कैन के और बाकी के टॉपिक्स के ऊपर हम और डिटेल में आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अब हाँ, फ्लैट पैनल डिस्प्ले। अब फ्लैट पैनल डिस्प्ले मतलब LCD। Okay, तो LCD क्या होता है? आपके घर LCD TV होगा, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले उसका फुल फॉर्म होता है। अब LCD कहाँ से आया, लाइक LCD कैसे आया? तो सबसे पहले मैंने फर्स्ट लेक्चर में बोला था, सबसे पहले CRT था। CRT मतलब कैथोड रे ट्यूब। ओके, सबसे पहले आपके लाइक बचपन में जब आप थे तो आपके घर पे जो टीवीज थे या मॉनिटर्स थे वो कुछ ऐसे हुआ करते थे। ओके, ये, और यहाँ पे CRT काम करता था। तो धीरे धीरे इवॉल्व होके ये CRT से LCD बना, ठीक है। अब ये CRT और LCD में क्या डिफरेंस है? ओके, तो अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब तक लाइक अगर ये CRT वाले टीवी में कोई डिफेक्ट ही नहीं होता था तो वो अपडेट ही नहीं करते थे, क्योंकि यही बेस्ट होता था। बट CRT वाले टीवी में बहुत सारे डिफेक्ट्स है, लाइक इसका साइज बड़ा है, इसका जो क्वालिटी है, डिस्प्ले क्वालिटी वो खराब है, लाइक इतना लाइक अच्छा था बट इतना भी अच्छा नहीं था जितना कि LCD का है। बहुत सारे वायर्स यूज करने पड़ते थे और भी बहुत सारे लाइक बहुत सारे डिफेक्ट्स थे। लाइक उसको हम डिफेक्ट्स नहीं कह सकते, but LCD, what are the things which are better in LCD and not in CRT? Okay, तो इसको अगर हम कंपेयर करें तो ऐसी कौन सी कौन सी चीजें हैं जो LCD में अच्छी है एज कंपेयर टू CRT? तो हम कह सकते हैं कि size, okay, size matters, फिर उसका डिस्प्ले क्वालिटी, फिर वायरलेस है, मे बी कॉस्ट में थोड़ा फर्क होगा। और भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है जिसको हम बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते, वो है पावर कंजम्पशन। ओके, तो ये जो हमारा CRT है, ये बहुत ज्यादा CRT वाला टीवी है वो बहुत ज्यादा पावर कंज्यूम करता था। Okay, but as compare to LCD, LCD इतना पावर कंज्यूम नहीं करता, ठीक है। लाइक CRT से अगर कंपेयर करें तो उतना नहीं करता, ठीक है। तो यही होता है फ्लैट पैनल डिस्प्ले, ठीक है। तो I think lecture अभी it's time to wind up, हम पैकअप लाइक वाइंड up करते हैं। तो लेक्चर I think maybe 12 या 13 मिनट का हो गया होगा। ये स्टार्टिंग के लेक्चर हम इतने लंबे नहीं रखेंगे क्योंकि अब ये सब थियरी है। ओके, सॉरी कौन सा subject, computer graphics. Computer graphics is all about like theory, ठीक है। तो स्टार्टिंग के लेक्चर्स हम ज्यादा लंबे नहीं रखेंगे। ओके, तो हम वाइंड अप करते हैं। अगर आपको लाइक लेक्चर पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो और प्लीज SUBSCRIBE करो। अगर आप कुछ डोनेट करना चाहते हो तो मेरा पेटीएम नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप कोई भी अमाउंट डोनेट कर सकते हो, ठीक है। तो with that said, thank you.